Jamia Millia Islamia में वैसे स्टूडेंट जो खासकर 2024 में डिस्टेंस मोड के थ्रू, चाहे जामिया में MBA या B.Ed या UG के अंदर जो कोर्स है या फिर PG कोर्स के अंदर जितने भी कोर्स हैं, इसमें अगर आप जामिया में डिस्टेंस मोड के थ्रू एडमिशन लेना चाहते हैं, आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि किस तरीके से डिस्टेंस मोड का फॉर्म फिल करें, यानी डिस्टेंस फॉर्म कैसे फिल करना है उसके बारे में। आपको गूगल पे जाना है और सर्च कर लेना है JMI CUE। बहुत आसान है जामिया के फॉर्म फिल करना। अगर आपको नहीं समझ में आता है तो दोबारा से ट्राई कीजिएगा। आप जैसे जब गूगल पे सर्च करेंगे इस तरीके का आइकन दिखेगा, आपके ही मोबाइल में एक एडमिशन का सेक्शन होगा और उसके नीचे इतने सारे updates होंगे। तो टॉप पे ये देखिए आप लिखा हुआ रहा है क्लिक है to apply for admission to MBA program, B.Ed, UG, PG, यानी इनमें से जितने भी कोर्स है इसमें आप एडमिशन ले सकते हैं। तो अभी हम इस लिंक पे क्लिक करते हैं, मतलब जो भी स्टूडेंट फॉर्म फिल करना चाहते हैं। सो, अभी हम अगर आप फॉर्म फिल करना चाहते हैं इनमें किसी भी कोर्स को, तो आपको इस लिंक पे क्लिक करना हो। किसी भी कोर्स में डालना चाहते हैं, यानी UG में हो, PG में हो, कई बार लोग BAG बोलते हैं या BBA, Bcom, BICF या मास्टर्स के अंदर जो कोर्स है डिस्टेंस मोड में, तो आपको क्या करना है, इस लिंक पे आपको क्लिक करना है। जैसे जब इस पर क्लिक करेंगे, फॉर्म फिल करने का प्रोसेस बड़ा ही कॉमन है, बहुत ही आसान है। इस लिंक पे जैसे जब आएंगे, यहाँ पे कई सारे इनका नोटिफिकेशन है, जैसे MBA का, B.Ed का, UG का, इसके अलावा B.Ed प्रोस्पेक्टस है ये, इन सब का इन्होंने प्रोस्पेक्टस भी बताया, तो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ से डाउनलोड नहीं हो पाता या डाउनलोड नहीं कर पाते हैं तो आप क्या करेंगे कि आपके पास मोजिला फायरफॉक्स ऐप होगा प्ले स्टोर पे, वहाँ से जाकर आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए, आपको नए, आप नए स्टूडेंट हैं, फॉर्म फिल करना चाहते हैं, आपको न्यू रजिस्ट्रेशन पे जाना होगा। जो भी न्यू एस्पिरेंट है, न्यू स्टूडेंट है, उनको न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना होगा। जैसे ही जब इस पर क्लिक करेंगे, इस तरीके का आइकन आएगा। यहाँ पे आपको अपना नाम, date of birth, gender, father's name, mother's name, email ID, अपना एक पासवर्ड बनाना पड़ेगा। अगेन उसी पासवर्ड को टाइप करना पड़ेगा। इसके बाद आपको यहाँ पे एक मोबाइल नंबर यूज़ करना पड़ेगा। अगेन ये फिर नंबर होगा, यहाँ पे कैप्चर, इस, यहाँ पे ये कैप्चर टाइप करेंगे, उसके बाद साइन अप बार पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे याद रहिए कि जो भी डिटेल डालेगा करेक्ट डालेगा, गलती मत डालेगा, एक बार आराम से डालेगा। हाँ, अगर इसमें इस डिटेल डालने में ये प्रॉब्लम थोड़ा हो सकता है, जैसे अगर आपका मान लीजिए फर्स्ट नेम है लास्ट नेम है तो फर्स्ट लास्ट मेंशन कर दिया, अगर मिड नेम है तो डालिए, वरना मिड नेम को गैप छोड़ सकते हैं अगर आपका फर्स्ट नेम और लास्ट नेम है तो। तो चलिए हम पहले इस डिटेल को फिल करते हैं। सो यहाँ पे अगर आप देखें, यहाँ पे आप देखिए मैंने सारा डिटेल फिल कर दिया है। अब इसके बाद हम स्क्रॉल करते हुए नीचे जाएंगे, आप देख सकते हैं यहाँ पे डिटेल मैंने जो फिल किया है।
भी नहाइए फिर हमने भी नहाना।
सो ये सभी डिटेल फिल करने के बाद अब आपको साइन अप बार पे क्लिक करना होगा। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये सारा डिटेल है आपको शो कर रहा होगा। अब इसके बाद आगे का ये है, अगर आपको लगता है यहाँ पे डिटेल गलत है, कुछ गलत टाइप हो गया है, तो आप चेंज बार पे जाकर आप अपना डिटेल फिर से फिल कर लिए। अगर आपको लगता है डिटेल सही है देन आप कन्फर्म पे क्लिक करेंगे। जैसे जब कन्फर्म पे क्लिक करेंगे तो इस तरीके का इंटरफेस आएगा। अब इसका देखिए क्या लिखा आ रहा है। एक तो यहाँ पे दो चीज़ों का, पहला आपके पास एक ईमेल आएगा, देखिए अभी ईमेल आया, जस्ट आप नोटिस करेंगे तो वीडियो पॉज करके। दूसरा आपके पास आपके पास एक मैसेज भी आएगा, मतलब मैसेज बॉक्स में एक मैसेज आएगा कि आपने जो है Jamia में एप्लीकेशन फॉर्म फिल करा है जनवरी सेशन को लेकर डिस्टेंस मोड में। अभी ये नहीं आएगा कि किस कोर्स में करा है, बस फिलहाल ये कि आप डिस्टेंस मोड में फॉर्म अप्लाई किया है वो मेल आएगा, सॉरी मैसेज आएगा और आपके पास एक ईमेल आएगा। तो यहाँ के बाद जस्ट आपको कहाँ जाना है, ईमेल पे जाना है, मैसेज बॉक्स पे नहीं बल्कि ईमेल पे जाइएगा। ईमेल पे जैसे ही जाएंगे आप तो देखिए यहाँ पे ईमेल किस नाम से आया है, activate your registration for JMI entrance distance 2024 January session. अब इसके बाद यहाँ पे ये देख लीजिए, इसके बाद यहाँ पे क्या करना है, तो यहाँ पे आपका ईमेल आईडी है, पासवर्ड है, इसी ईमेल आईडी पासवर्ड से आपका फॉर्म फिल होगा या फॉर्म लॉगिन होगा। तो अब अब इसको एडजस्ट करना है क्या हो, ये यहाँ पे आपको लिख कर आ रहा है क्लिक है टू वेरीफाई एक्टिवेट, तो आपको क्लिक है टू वेरीफाई वाला सेक्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक है टू वेरीफाई पे जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक है टू वेरीफाई वाला आइकन पे, उसके बाद एक न्यू आइकन ओपन होगा, यानी कि इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा। लिख कर आ रहा है hi Arif Khan, your account has been activated, you can now log in with your email ID and password. अब आपको सिंपली लॉग इन कर लेना है, या सिंपली फिर से आप क्रोम पे जाकर सर्च करके आप डायरेक्ट लॉग इन कर सकते हैं, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे क्या करते हैं, लॉग इन करते हैं। जैसे जब आप तो ये लॉगिन वाला सेक्शन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे ईमेल आईडी पासवर्ड डालने का जाएगा, उसको सबमिट बार पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे आप आप देखें ईमेल आईडी डाला है, पासवर्ड, अब इसका सबमिट बार पे हमें क्लिक करना होगा। जैसे जब सबमिट बार पे क्लिक करें तो इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब कुछ नहीं करना है, सिंपली माई एप्लीकेशन फॉर्म पे जाना है। यहाँ पे जैसे जब जाएंगे यहाँ पे आपको कोर्स सेलेक्ट करना है। अगर बैचलर्स में बीए में लेना चाहते तो बीए, यहाँ बैचलर्स सेलेक्ट कर लिए। बैचलर्स में भी किस किस में लेना चाहते हैं, यानी बैचलर ऑफ एजुकेशन में या बैचलर ऑफ कॉमर्स में या बैचलर ऑफ बिजनेस या फिर बी ए जी बी ए करना चाहते हैं, तो ये जो भी आप हैं वो सेलेक्ट कर लीजिएगा, मतलब जिस कोर्स में उसके बाद प्रोसीड बार पे क्लिक करेंगे। आ, मैं आपको दिखाऊंगा कि बीएड वाले स्टूडेंट कैसे फॉर्म अप्लाई करेंगे, एमबीए वाले, जैसे जो बीएड करना चाहते हैं वो बैचलर ऑफ एजुकेशन सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे आप देखें कि आपके कितने स्टेप में फॉर्म फिल होगा। पहले स्टेप में आपका एप्लीकेशन डिटेल देना, फोटो अपलोड, इसके बाद एकेडमिक डिटेल, डॉक्यूमेंट अपलोड करना पड़ेगा, सपोर्ट, सेंटर प्रेफरेंस और प्रीव्यू एंड कंफर्म। अब डॉक्यूमेंट में क्या क्या लगेगा, सिंपल सी बात है, अगर आप पास आउट हो चुके हैं तो वो सर्टिफिकेट देना पड़ेगा, और अगर पास आउट नहीं है तो रिजल्ट अवेटेड पे क्लिक करके फॉर्म सबमिट कर देंगे, लेकिन एडमिशन के टाइम में वो सारा डॉक्यूमेंट देना पड़ेगा। ये पहले चीज़ हो गया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने का बड़ा आसान तरीका है, पहले आपको एप्लीकेशन डिटेल पे क्लिक करना होगा। जैसे जब इस पर क्लिक करेंगे देखिए यहाँ पे इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब ये सारा डिटेल आपको फिल करना पड़ेगा। देखिए आपका नाम, आपका फादर्स नेम, कैटेगरी आपका ये सारा पूछा जा रहा है। इसके बाद आपका परमानेंट एड्रेस या करस्पॉन्डेंस, दोनों में से कोई एक डालना होगा। और उसके बाद फिर आपको यहाँ पे सेव बार पे आपको सेव एंड प्रोसीड बार पे क्लिक करके आगे बढ़ जाना होगा। इस बार के फॉर्म में ध्यान देने वाली बात यह है कि आपका A B C I D भी पूछ रहा है, तो A B C I D type करेंगे। इसके बाद आपको जो भी मोड, जिस मोड में आप चाहते हैं वो, जैसे एक तो ये कि यहाँ पे मोड जो है ऑनलाइन आपको सेलेक्ट करना होगा, आपका अपना A B C I D होगा वो आपको फिल करना होगा, ब्लड ग्रुप बताना पड़ेगा, गार्जियन नेम, मोबाइल नंबर, ये सारी चीज़ें आपको बताना पड़ेगा। आपको अपना कैटेगरी बताना पड़ेगा, किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, फाइनेंशियल इनकम, आधार नंबर बताना पड़ेगा, लोकेलिटी बताना पड़ेगा। ऐसे लोकेलिटी में बात करें तो आपके पास दो ऑप्शन होगा, अर्बन या रूरल। अगर आप अर्बन एरिया से तो अर्बन सेलेक्ट करिए, रूरल से हैं तो रूरल सेलेक्ट करिए। तो यहाँ पे हम अर्बन सेलेक्ट कर ले रहे हैं। अब इसके बाद ये आपको एड्रेस बताना पड़ेगा, एड्रेस में आप किस स्टेट से हैं वो आपको बताना पड़ेगा। और उसके बाद नेक्स्ट अगर बात करें तो थोड़ा सा मैं देख लेता हूँ। हाँ, अब इसके बाद यहाँ पे किस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं वो पिन कोड, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे बताना पड़ेगा। अगर दोनों सेम है तो कोई दिक्कत नहीं है, बट हाँ ये कि फॉर्म फिल करना बड़ा आसान है, आप आराम से खुद से फिल कर सकते हैं। दोनों सेम होगा तो सेम एड्रेस पे क्लिक करके आप नीचे आ जाएंगे। मैं आपको एड्रेस दिखा दे रहा हूँ, कुछ इस तरीके से आपको फिल करना पड़ेगा। बिल्डिंग नंबर वो मेंशन करिए, लैंडमार्क, ये सारी चीज़ें। इसके बाद आपको स्क्रॉल करते हुए सीधे नीचे आना है। यहाँ पे आने के बाद आपको सेव एंड प्रोसीड का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे आने के बाद देखिए आपसे आपका फोटो अपलोड करना पड़ेगा और आपका सिग्नेचर। फोटो अपलोड करना बहुत आसान है, आपको यहाँ से चूज़ फाइल पे जाना होगा और आप अपना फोटो अपलोड कर लीजिएगा। जैसे जब इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ से मैंने फोटो सेलेक्ट किया, अब अपलोड बार पे क्लिक करेंगे, यानी इस वाले सेक्शन से पहले फ़ोटो आप सेलेक्ट करेंगे और इस वाले सेक्शन पे जाकर आपको अपलोड करने पे क्लिक करना होगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने फोटो सेलेक्ट किया तो अपना नाम आ रहा है। तो अब इसके बाद अपलोड फोटो पे क्लिक करेंगे। तो इस तरीके से आप देखें मैंने फोटो और वो सिग्नेचर दोनों अपलोड कर दिया। अब इसके बाद सेव एंड प्रोसीड वाले सेक्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे भी इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको बताना पड़ेगा, क्योंकि मैं फिलहाल आपने देखा कि मैं मैंने जो है बी ए सेलेक्ट किया था, तो यहाँ पे ट्वेल्थ पास होंगे और आप कहाँ से पास हुए वो बताना पड़ेगा। जहाँ भी जिस भी School से, अगर मान लीजिए इसमें से लिस्ट में नाम आपका नहीं शो कर रहा है तो आप अदर वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे और आपको बताना पड़ेगा कि आप कहाँ से पढ़े हैं। तो वो यहाँ पे सेलेक्ट करने के बाद आपको बताना पड़ेगा कौन से School का नाम है। अगर आप सीबीएसई बोर्ड से हैं या स्टेट बोर्ड से हैं तो अपना बोर्ड चूज़ कर लीजिएगा कहाँ से, इस वाला ऑप्शन में। तो आप देख लीजिए, अगर इसमें से किसी में भी बिलोंग करते हैं वो देख लीजिए, जामिया से की हैं या किसी और से भी, दिल्ली से, अगर बीएसई भी बोर्ड से हैं, जो भी आप अपना, तो आप अपने हिसाब से चूज़ कर लीजिएगा। अगर सीबीएसई से तो यहाँ पे सीबीएसई ऑप्शन आ रहा है, ये रहा, और आपको यहाँ से सीबीएसई सेलेक्ट कर लेना होगा। इसके बाद आपको कौन से ईयर पास हो रहे हैं, अगर इसी साल पास हुए हैं तो 2024 में देन अपीयरिंग लिखेंगे, वरना अगर पास आउट हैं तो लिख दीजिएगा 23 और उसमें आपको सर्टिफिकेट अपलोड करना पड़ेगा। ठीक है, किस School, School का नाम क्या था, वो फर्स्ट डिवीजन क्या है, वो सारा डिटेल फिल करने के बाद आपको इसके नीचे आना पड़ेगा स्क्रॉल करते हुए और सेव एंड प्रोसीड पे क्लिक करके आगे बढ़ना पड़ेगा। पर अगर मान लीजिए आपका रिजल्ट अभी नहीं आया तो उस केस में आप रिजल्ट अवेटेड पे क्लिक करिए और सारा डिटेल, इस डिटेल तो वैकेंट रह जाएगा क्योंकि आपका रिजल्ट आया नहीं है, पर इस केस में 2024 सेलेक्ट करना पड़ेगा तब होगा ना, या 23 भी करके आगे बढ़ सकते हैं अगर आपका रिजल्ट नहीं आया तो। अब इसके बाद जो है यहाँ पे हम क्या करते हैं, सेव एंड प्रोसीड बार पे क्लिक करते हैं। सो जैसे जब डिटेल फिल करेंगे फिर इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब इसके बाद आपको, क्योंकि आप 23 में पास आउट हुए थे तो आपके पास मार्कशीट तो हो गई, उस केस में आपको मार्कशीट अपलोड करना पड़ेगा। मार्कशीट में यहाँ पे ओरिजिनल सेलेक्ट कर लीजिएगा और मार्कशीट में एक रेफरेंस नंबर होता है, तो आप उसमें क्या करिएगा, अगर ओरिजिनल तो ओरिजिनल, वरना प्रोविजनल तो प्रोविजनल भी अपलोड कर सकते हैं। और उसमें एक चीज़ सर्टिफिकेट नंबर होगा वो मेंशन कर दीजिएगा और मेंशन करने के बाद अपलोड कर दीजिएगा। अपलोड कैसे करेंगे, यहाँ पे आपको चूज़ फाइल पे जाना है, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ से मैंने फाइल सेलेक्ट कर लिया, ओरिजिनल यहाँ सेलेक्ट किया, रिफ्रेश नंबर यहाँ पे बताना पड़ेगा, तो हम यहाँ पे अपने हिसाब से टाइप कर दे रहे हैं, मतलब जो भी आपके सर्टिफिकेट नंबर पे राइट साइड पे देखिएगा मेंशन होगा। इसके बाद आपको अपलोड बार पे क्लिक करना होगा, इस पर जैसे जब क्लिक करेंगे तो ये अपलोड हो जाएगा फाइनली। अब आप देखें कि हमने अपना मार्कशीट अपलोड कर दिया है। इसके बाद अब देखिए यहाँ पे अब सेव एंड प्रोसीड का ऑप्शन आ रहा है, तो अब इसके बाद हम सेव एंड प्रोसीड वाला आइकन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते हैं यहाँ पे देखिए क्या आ रहा है, save and continue, B A G में अप्लाई किया है तो अब यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। अच्छा ये भी बता दें कि आप जिस किसी भी कोर्स में अप्लाई करना चाहते हैं यहाँ पे सारे में अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे अभी हम एक और फॉर्म दिखाएंगे इन शॉर्ट में, जैसे अगर मान लीजिए कोई स्टूडेंट BEd के लिए करना चाह रहा है या मान लीजिए कोई स्टूडेंट MBA के लिए, तो वो भी यहाँ पे सेम प्रोसेस, कोई अलग नहीं है। हाँ, अब इसके बाद जो है इस पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे भी इस पर क्लिक करेंगे, अब इसके बाद फिर यानी इस पर टिक पे अगर आप देख लीजिएगा ये जो डिटेल डाला है इस पर करेक्ट है इनकरेक्ट तो नहीं है। ये डिटेल डालने के बाद आपको यहाँ पे कंफर्म एंड सबमिट का ऑप्शन दिखेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना। मेरे यहाँ से गलती ये हुआ है कि हमने जो है सिग्नेचर की जगह पे फोटो अपलोड हो गया, तो इसको याद रखिएगा कि सिग्नेचर के जगह पे सिग्नेचर अपलोड करेगा और फोटो वाला सेक्शन के जगह पे फोटो अपलोड करेगा, क्योंकि मैं भी आप इससे कन्फ्यूज है कि यहाँ पे आपका फोटो दिख रहा है, हमारा सिग्नेचर दिख रहा है। तो मैं पहले ही क्लियर कर दे रहा हूँ कि यहाँ पे वाला सेक्शन में आपका फोटो अपलोड होगा। तो अभी हम क्या करते हैं वो हम चेंज कर लेंगे, बट फिलहाल अभी हम सबमिट कर रहे हैं। यहाँ पे साइड जैसे सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आप जाकर फाइनली देखिए प्रोसीड टू पेमेंट का ऑप्शन आ गया। अभी हम क्या करते हैं, प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे जैसे जब क्लिक करेंगे देखिए इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको ऑनलाइन सेलेक्ट करना पड़ेगा। इसके बाद जो है आपको याद रखिए आपका पेमेंट डेबिट कार्ड से होगा, तो आप यहाँ पे डेबिट कार्ड सेलेक्ट कर लेंगे और इस पर जैसे जब क्लिक करेंगे देखिए यहाँ पे फाइव फिफ्टीन रुपीज़ आपका फॉर्म फिल करने का चार्ज है। और इसके बाद जो है प्रोसीड टू पे का ऑप्शन आ रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। सो अब इसके बाद यहाँ पे आपको पे नाउ पे क्लिक करना है। पे नाउ पे क्लिक करने के बाद देखिए इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको अपना पे यूजिंग करके आप यहाँ पे अपना डेबिट कार्ड डिटेल डालेंगे और यहाँ पे आपका जो नाम है इस वाले सेक्शन में वो नाम लिखेंगे। और उसके बाद जो है डेबिट कार्ड का सारा डिटेल डालने के बाद यहाँ पे क्या ऑप्शन आ रहा है, पे नाउ का ऑप्शन आ रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे आपके पास एक ओटीपी जाएगा, देन वेरीफाई होगा। उसके बाद आपका फाइव फिफ्टीन रुपीज़ या फाइव ट्वेल्व रुपीज़ जो है डिडक्ट हो जाएगा, यानी फाइव थर्टीन मान लीजिए, और उसके बाद आपके फॉर्म सबमिट हो जाएंगे। ये हो गया आपका डिस्टेंस का बीएजी का फॉर्म फिल करने का तरीका। हाँ, जब पेमेंट होगा तो उसके बाद फिर आप ऑटोमेटिकली आपके पास ऑप्शन आ जाएगा प्रिंट करने का, या इनकेस अगर नहीं भी आता है तो ऐसा इंटरफेस आएगा। अब इसके बाद आप प्रीव्यू फॉर्म पे जाकर इस पर क्लिक करेंगे और इस पर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे, क्योंकि अभी मैंने पेमेंट नहीं करा है तो नॉट पेड आ रहा है, बट अगर पेमेंट हो जाएगा ना तो यहाँ पे व्यू आर का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करके डाउनलोड कर लेंगे। ठीक है, ये हो गया फॉर्म अप्लाई करने का बीएजी का। तो ऐसे ही आप अगर किसी और कोर्स में चाहते हैं तो हम पहले माई एप्लीकेशन पे जाएंगे, जैसे पहले था। यहाँ पे देखिए कोर्स चूज़ करने का ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ बैचलर्स सेलेक्ट किया। बैचलर्स में भी बीबीए में चाहते हैं, बीबीए यहाँ पे प्रोसीड टू अप्लाई पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे इस पर टिक करना पड़ेगा। इसके बाद ऐड कोर्स पे क्लिक करना होगा। जैसे भी इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे फिर से ये सारे डिटेल हमने ऑलरेडी डिटेल फिल कर रखा है, तो ऐसे हमें ज़्यादा डिटेल फिल करने की अब ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि एक बार जो स्टूडेंट डिटेल फिल कर दिया होता है उसको बारह फिल करने की ज़रूरत नहीं पड़ा। देखिए मैं सीधा हर एक स्टेप पर यूँ ही चल चला जा रहा हूँ, आप देख सकते हैं इस तरीके से। जो एक बार फॉर्म फिल कर दिया उसको दोबारा बार बार डॉक्यूमेंट, क्योंकि अगर दो कोर्स में डालना चाहते हैं तो, तो ये मैंने आपको बीबीए का दिखा रहा हूँ कि देखिए बीबीए का कैसे होगा। यहाँ पे हर एक स्टेप में आ, सेम जो मैंने बीए का दिखाया ऐसे ही बीबीए का ही सेम सीन, कोई अलग नहीं है। तो ये आपको ऐसे ही फिर जाकर पेमेंट कर देना पड़ेगा। ये अब कोई स्टूडेंट MBA के लिए फॉर्म अप्लाई करना चाहता है तो वो क्या करें, यहाँ से अपना आ, अपना यहाँ पे क्या करेंगे, मास्टर्स वाले सेक्शन में जाएंगे और यहाँ से मास्टर्स में जाने के बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन आएगा MBA का।
देखिए MBA में ये सारे, सॉरी ये मास्टर्स के अंदर इतने सारे कोर्स हैं और यहाँ पे जो MBA का आ रहा था वो देखिए यहाँ पे MBA का ऑप्शन भी दिख रहा है। यहाँ से MBA सेलेक्ट कर लेंगे। अगर कोई मास्टर्स के लिए अप्लाई कर तो मास्टर्स सेलेक्ट करेंगे। इसको यहाँ पे सेम आपको प्रोसीड बार पे क्लिक करना होगा, यहाँ पे आपको इस पर क्लिक करना होगा, ऐड कोर्स पे जाना होगा और इस पर क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पे हर एक डिटेल को फिर से सेपरेटली फिल करना पड़ेगा एक एक करके। जैसे मैंने आपको BAG वाला में दिखाया था ऐसे ही, बस ये कि यहाँ पे मास्टर्स कर रहे हैं तो आपका ग्रेजुएशन के मार्कशीट अपलोड करना पड़ेगा। ये हो गया आपका बेसिक फॉर्म फिल करने का तरीका। इससे रिलेटेड कोई भी डाउट्स क्वेरी होता है कमेंट कीजिएगा। आप लोगों के लिए मैं ऐसा कर रहा हूँ, एक whatsapp group बना दे रहा हूँ खासकर डिस्टेंस वाले कैंडिडेट्स के लिए, और वो whatsapp group में जो भी updates आएगा इन्फॉर्म किया जाएगा, तो उस ग्रुप को आप ज्वाइन कर लीजिएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में whatsapp group मैंने बना रखा है, उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स वहाँ से आप एसेस कर लीजिए। जितने भी, चाहे वो MBA के स्टूडेंट हो, B.Ed के स्टूडेंट हो, BA के स्टूडेंट हो, BBA, कोई भी डिस्टेंस से रिलेटेड अपडेट आता है वहाँ पे आपको मिल जाएगा, तो वो ग्रुप आप ज्वाइन कर लीजिएगा। बाकी वीडियो अच्छा लगा लाइक कीजिएगा। Thank you.